ट्रेडर्स एक शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी मिल रही है तो हम यहाँ पर शॉर्ट करने वाले हैं 500 क्वांटिटी। इसको हम लगभग ये लेवल्स ठीक रहेगा, वैसे भी हम बिफोर ब्रेकडाउन शॉर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं तो हमने यहाँ पर इसको शॉर्ट कर दिया है। टारगेट एंड स्टॉप लॉस की अगर हम बात करें, टेलीग्राम पे मैंने आपके साथ ऑलरेडी शेयर किया हुआ है कि I am not feeling confident कि ऊपर के लेवल से मुझे ट्रस्ट नहीं हो रहा है कि मार्केट और सस्टेन कर सकता है यहाँ से, और मैं काफ़ी टाइम से इंतज़ार करता रहा करता रहा करता रहा। फाइनली देखिए ये जो मूव आया है, चलो हम लोग आराम से एक साथ डिस्कस कर लेंगे, डोंट वरी। 681 पे हमने शॉर्ट किया हुआ है एंड स्टॉप लॉस की अगर हम बात करें तो थोड़ा सा ऊपर लगाना पड़ेगा स्टॉप लॉस हमको। स्टॉप लॉस हम लगभग प्लान कर सकते हैं 675 का स्टॉप लॉस मेरे ख्याल से ठीक रहेगा। 675 का मेरा स्टॉप लॉस एंड उसके अगेंस्ट में हम टारगेट दे सकते हैं थोड़ा सा और नीचे 478 या 475। एक काम करते हैं 478 का दे देते हैं यहाँ पर। ये सपोर्ट दिख रहा है मुझे, ये लेवल्स के ऊपर एक स्विंग लो लगा हुआ है, तो 478 का मेरा टारगेट रहेगा एंड ऊपर का मेरा स्टॉप लॉस है 675। दोनों लगा देता हूँ मैं। ये एग्जिट एसएलएम, ये 675 का मेरा स्टॉप लॉस, ये मैंने अपना स्टॉप लॉस लगा दिया एंड 478 का मेरा टारगेट है। ये एग्जिट लिमिट 478 का मेरा ये टारगेट है, मैंने वो भी लगा दिया। ऑलमोस्ट 14,000 15,000 के आसपास। मॉर्निंग से ही काफ़ी लाइक जिस हिसाब से मार्केट का मोमेंटम चल रहा था तो मेरा कॉन्फिडेंस बहुत लो था और मैंने ऑलरेडी टेलीग्राम पे अपडेट कर दिया है कि थोड़ा सा ध्यान रखिएगा बायस, क्योंकि मुझे यहाँ पर मार्केट इतना ऊपर जाते हुए नहीं दिख रहा है। तो आई होप आपने उस पॉइंट को थोड़ा समझा होगा, क्योंकि जिस हिसाब से मार्केट डाउन साइड है, this is just a retracement. ऊपर के लेवल से बाय नहीं करना चाहिए, ऊपर के लेवल पे शॉर्ट प्लान करना चाहिए। टारगेट हमने लगाया हुआ है 478 का। सेटअप वगैरह क्या है मैं पूरा आपको एक साथ डिटेल में समझा देता हूँ। 19,000 के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। ट्रेडर्स ये आया हुआ है 508 509 के आसपास। स्मूथली मार्केट नीचे की तरफ फॉल कर रहा है। अब कैसा है कि ये जो लेवल्स है ना, मतलब ये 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 वाला, ये वाला, अब यहाँ पर अटैक होना स्टार्ट होगा। तो उस हिसाब से प्लान करते हुए हमने सबसे पहले जहाँ पर अटैक कर सकते हैं वहाँ पर हमने अपना टारगेट लगाया हुआ है। 494 के आसपास, 490 के आसपास आया हुआ है। 478 का हमारा टारगेट है। हाईएस्ट प्रोबेबिलिटी हम इसमें पैसा बनाएंगे। क्वांटिटी 500 मैंने रखा हुआ जो मेरा नॉर्मल अभी हो चुका है लगभग। धीरे धीरे करते हुए ग्रो किया हुआ ट्रेडर्स, बहुत मेहनत लगी है एंड आप सब विटनेस्ड हो कि कितनी मेहनत से हम लोग धीरे धीरे करते हुए ऊपर आए हैं।
487, 478 का टारगेट है अपना। वेट करते हैं, वेट करते हैं, फिर एक, एक साथ हम डिस्कस भी कर लेंगे कैसे हम लोग ने सेटअप पे किस हिसाब से हमने काम किया। व्यू पॉइंट तो ऑलरेडी आपको पता ही है। ये अपना टारगेट अचीव हो चुका है, इसको करेंगे कैंसिल। सो ट्रेडर्स बुक किया हमने 51,751, इसको भी एक बार रिफ्रेश कर देते हैं। 478 पे प्रॉपर सेटअप था अपना, मार्केट वो लेवल्स पे आया, थोड़ा नीचे गया, अब वहाँ पर थोड़ा साइडवेज की तरह बिहेव कर रहा है। सेटअप क्या था देखिए, यहाँ पर मैंने ड्रॉ किया हुआ है सेटअप, ब्रेकडाउन था ये लेवल्स के ऊपर। अब ये समझो ट्रेडर्स कि मैंने क्यों शॉर्ट किया, मेरा मॉर्निंग से जो मेरा व्यू पॉइंट था शॉर्ट के लिए था वो क्यों था, क्योंकि देखो बड़े टाइम फ्रेम पे आप यहाँ पर आते हो, ये पंद्रह मिनट का चार्ट, तो ये एक फॉल है। ओके, फॉल के बाद ये डायरेक्टली पूरा ऊपर की तरफ चला जाए बिना कोई रिट्रेसमेंट के, सब कुछ ये सिर्फ पॉसिबल होगा कब, जब ऐसी सिचुएशन होती है। ये दिख रहा है आपको, ये ये ऐसे टाइम पे जब क्रैश आया हो, मार्केट रुका नहीं हो, तब ठीक है, एक लाइक विदाउट स्टॉप एक बहुत अच्छा मोमेंटम आ गया, वन साइड मोमेंटम आ गया, रुकने का नाम ही नहीं वो। This is normal market. पंद्रह मिनट का चार्ट है, ये फॉल किया उसने, रिट्रेसमेंट करेगा, अगेन नीचे की तरफ फॉल करेगा। तो इसलिए मेरा मूड था कि शॉर्ट करने के लिए मैं इस मूव को, ये गैप अप ओपनिंग को मैं ट्रस्ट नहीं कर रहा था। मैंने टेलीग्राम पे क्लियर मॉर्निंग में ही ये चीज़ कह दी थी। उसके बाद देखो अब क्या हुआ यहाँ पर, एग्जैक्टली समझने की कोशिश करो, जो स्टोरी कैसे बन रही है, कैसे मैंने क्यों कॉन्फिडेंटली शॉर्ट वगैरह किया, उस चीज़ों को भी समझो। लेट्स से फॉर एग्जांपल यहाँ पर ब्रेकआउट तो कोई मॉर्निंग में बाय करेगा नहीं, इस ब्रेकआउट के ऊपर किसी ने ट्रेड लिया, वो फंस गया, उसने लॉस किया। यहाँ पर देखो ये लेवल्स के ऊपर किसी ने ब्रेकडाउन के ऊपर शॉर्ट किया, या ये लेवल्स के ऊपर शॉर्ट किया, या लेट्स से रेजिस्टेंस जोन समझ के ऊपर शॉर्ट किया, तो वो अपना स्टॉप लॉस कहाँ लगाएगा? वो अपना स्टॉप लॉस लगाएगा यहाँ, ये टॉप के ऊपर। मार्केट ने क्या किया, मार्केट ने ये लेवल्स के ऊपर आके सबसे ज़्यादा वॉल्यूम क्रिएट करते हुए एक ब्रेकआउट वाला एंगल दिखाते हुए कि अब मार्केट ब्रेकआउट देते हुए ऊपर की तरफ जा रहा है। तो यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर मार्केट मेकर्स ने दो सक्सेस हासिल किया। एक, यहाँ पर जिनके स्टॉप लॉसेस पड़े थे सेलर्स को, उनको किक आउट कर दिया। दूसरा, ये ब्रेकआउट दिखा के थोड़ा वॉल्यूम जनरेट करते हुए यहाँ पर फ्रेश बायर्स को भी बुला लिया, जिनको वो शॉर्ट कर सके, मतलब हम रिटेल ट्रेडर्स खरीदे और वो लोग शॉर्ट कर सके। तो यहाँ पर साइकोलॉजी समझ पा रहे हो कि मार्केट ऐसा बिहेव क्यों किया ये लेवल्स के ऊपर। एक तो लोगों के स्टॉप लॉसेस पड़े थे, वो हिट करने के लिए उतना ऊपर खींचा हुआ मार्केट को। दूसरा, ये एंगल ऐसा बनाते हुए कि ब्रेकआउट आया, ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा, लोग यहाँ पर बाइंग करेंगे, तो फ्रेश बायर्स। अगर मुझे सेल करना है तो ऑब्वियसली मुझे कोई बायर चाहिए। अब मेरे पास इतनी क्वांटिटी शॉर्ट करने के लिए तो कम से कम हज़ारों लोग मुझे चाहिए यहाँ पर जो मेरे से ख़रीदे और मुझे उनको बेचना है, करे। तो इसलिए ऐसा फॉर्मेट यहाँ पर बनते हुए दिख रहा है। और ये एंगल जैसे मैंने देखा कि बस ऐसा शार्प की तरह बन के आ रहा है नीचे की तरफ, तो probability was very much high कि बस अब ये फॉल करना हंड्रेड परसेंट इसका यहाँ पर तय है। तो इसलिए मैंने क्या किया, शॉर्ट का तो मेरे पहले से प्लान था, ऊपर से साइकोलॉजी मुझे समझ में आ गई। तो फाइनली देखो मैंने कहाँ शॉर्ट किया हुआ है, 1254 के आसपास में। एक बार मैं कैंडल भी आपको बता देता हूँ कहाँ थी वो कैंडल, समवेयर अराउंड यहाँ। ये कंफर्म किया इसने ब्रेकडाउन, मतलब ये लेवल्स के ब्रेकडाउन से पहले पहले यहाँ पर उसने एक डिप लगाया, रीटेस्ट किया। ये लेवल्स पे मैंने बिफोर ब्रेकडाउन ट्राई किया शॉर्ट करने के लिए। ओके, ब्रेकडाउन तो हुआ नहीं था, उसका भी कॉन्फिडेंस हाई क्यों था कि मैं क्यों यहाँ पर शॉर्ट करूँ, अभी तक ब्रेकडाउन हुआ नहीं है। देखिए ट्रेडर्स, ये ट्रेंड लाइन मैंने बनाई थी, यहाँ टच किया उसने, यहाँ टच किया उसने, यहाँ टच किया उसने, यहाँ टच किया। तो अब इतनी बार टच करने के बाद क्या ट्रेंड लाइन कमज़ोर नहीं होती क्या? हाईएस्ट प्रोबेबिलिटी होती है। तो इसलिए मैंने यहाँ पर बिंदास होते हुए 500 क्वांटिटी को प्लान किया। मैंने ट्रेड लेने से पहले ही कमेंट किया था, शायद आपने सुना होगा, नहीं सुना है तो एक बार फिर से जाके सुनिए, रिवाइंड कीजिए वीडियो को, कि मैं वैसे ही बिफोर ब्रेकडाउन शॉर्ट कर रहा हूँ तो मुझे ऊपर के लेवल से मिल रहा है, इसलिए मैं यहाँ पर शॉर्ट कर रहा हूँ। ओके, तो ये लेवल्स के आइडियली मेरा अगर शॉर्ट होना होता तो कहाँ होता, समवेयर अराउंड ये कैंडल के नीचे, ठीक है। यहाँ पर ट्रेंड भी कंफर्म हो, ये लेवल्स के आसपास मेरा शॉर्ट होता। ऊपर के लेवल से मुझे चाहिए था, क्यों? क्योंकि यहाँ पर मार्केट आज गैप अप खुला हुआ है, आज का मेजर ट्रेंड है वो अप है। मैं मेजर ट्रेंड के ऑपोजिट साइड ट्रेड करूंगा, क्या क्या ये मैं ये टारगेट एक्सपेक्ट कर सकता हूँ? नहीं कर सकता हूँ। आई होप साइकोलॉजिकल पॉइंट कैसे बन रही है, कैसे मैंने थिंकिंग रखी थी, क्यों मैं ऊपर के लेवल्स पे शॉर्ट करने के लिए सोच रहा था। आपको भी मैंने एक वार्निंग दे दिया कि बायर्स बी केयरफुल, यहाँ पर मुझे कॉन्फिडेंस ट्रस्ट नहीं हो रहा है कि यहाँ से वो गैप अप खुलते हुए वो और ऊपर की तरफ जाएगा, ठीक है। I hope the point is absolutely clear. Video अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कर देना। कल के वीडियो पे आपका बहुत अच्छा सपोर्ट मिला, मुझे बहुत अच्छा लगा कि आपने इन चीज़ों को पॉजिटिवली लिया। Thanks for watching, will see you in the next video.